भक्त बंधु और बहनों, आज के अपनी इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ नौ देवी दुर्गा के चौथे स्वरूप यानी kushmanda devi को प्रसन्न करने के लिए उनका प्रिय भोग, उनका प्रिय फूल, उनका मनपसंद कलर और उनका मूल मंत्र और उनका महत्व। navratri के चौथे दिन दुर्गा जी के चौथे स्वरूप Maa kushmanda की पूजा और अर्चना की जाती है। माना जाता है कि सृष्टि की उत्पत्ति से पूर्व जब चारों तरफ अंधकार था तो माँ दुर्गा ने इस अंड यानी ब्रह्मांड की रचना की थी। इसी कारण उन्हें कुष्मांडा कहा जाता है। सृष्टि की उत्पत्ति करने के कारण उन्हें आदि शक्ति का नाम भी दिया जाता है। चेहरे पे हल्की मुस्कान लिए Maa kushmanda की आठ भुजाएं होती हैं, इसीलिए उन्हें अष्टभुजा भी कहा जाता है। इनके सात हाथों में क्रमशः कमंडलू, धनुष, बाण, कमल, पुष्प, कलश, चक्र और गदा है। आठवें हाथ में सभी सिद्धियों और निधियों को देने वाली जप माला है। देवी के हाथ में जो अमृत कलश है उन्हें वह अपने भक्तों की दीर्घायु और उत्तम स्वास्थ्य का वरदान देती हैं। Maa kushmanda सिंह की सवारी करती हैं, जो कि धर्म का प्रतीक है। चेहरे पर हल्की मुस्कान लिए हुए कुष्मांडा को सभी दुष्टों को हरने वाली माँ कहा जाता है। मान्यता यह भी है कि श्रद्धा भाव से Maa kushmanda को जो भी अर्पित किया जाता है वह प्रसन्नतापूर्वक स्वीकार कर लेती हैं। लेकिन Maa kushmanda को मालपुए का भोग अति प्रिय है। मालपुए का भोग माँ को लगाने के बाद इस भोग को मंदिर के ब्राह्मणों को भी दान करना चाहिए। ऐसा करने से बुद्धि का विकास होने के साथ साथ निर्णय लेने की क्षमता में वृद्धि होती है। इस दिन पूजा करने से शनि ग्रह की शांति होती है। देवी कुष्मांडा को सतरंगी रंग प्रिय है, इसीलिए navratri के चौथे दिन यानी सतरंगी रंग के कपड़े पहनने चाहिए। Maa kushmanda का मूल मंत्र ऐं ह्रीं दिव्याय नमः, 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 ऐं ह्रीं दिव्याय नमः। Maa kushmanda के इस मंत्र का उच्चारण करते हुए दिन में कम से कम 11 बार या फिर 108 बार इस मंत्र का जाप करना चाहिए।